स्वागत है आप सभी का Anshu Digital Classes में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेल्ट्रॉन के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के बारे में, जो डाटा एंट्री ऑपरेटर में ये क्वेश्चन पूछा गया है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बेल्ट्रॉन का जो डाटा एंट्री ऑपरेटर की वैकेंसी है, इसमें जो है 60 क्वेश्चन पूछा जाता है 60 मिनट का, यानी 60 क्वेश्चन 60 मिनट का पूछा जाता है। तो इस वीडियो में हम कंप्लीट डिटेल्स में बताने वाले हैं। इसमें हम लोग 30 क्वेश्चन कवर करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में 30 और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये जो टेस्ट है आप देख सकते हैं, ये जो पेपर हम आपको बताने वाले हैं, ये जो डाटा एंट्री ऑपरेटर का क्वेश्चन है वो 21 तारीख बारहवां महीना 2019 का पेपर है, ठीक है। तो इस डेट में ये क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल 2016 में सेल में एक टिप्पणी यानी कमेंट जोड़ने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है, यानी शॉर्टकट की क्या है। एम एस एक्सेल में अगर आपको कमेंट जो है लाना है तो उसके लिए शॉर्टकट क्या है, तो उसके लिए शॉर्टकट है शिफ्ट प्लस एफ टू। मैं आपको प्रैक्टिकली भी दिखा देता हूं। हम यहाँ पर एक्सेल ओपन कर लेते हैं, ठीक है। एक्सेल ओपन करने के बाद यहाँ शिफ्ट एफ टू, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि रिव्यू मेनू में यहाँ कमेंट होता है, न्यू कमेंट पे क्लिक करेंगे तब ना आएगा। और बहुत ध्यान से देखेंगे, इस पर माउस लेके जा रहे हैं ना तो लिख रहा है new comment shift plus F two. अब आपको समझ में आया होगा। जैसे मान लीजिए यहाँ पे कमेंट इंसर्ट करना है, होम मेनू में है, ठीक है ना, यहाँ कमेंट लाना है तो आप कीबोर्ड से शिफ्ट एफ टू, देखिए यहाँ पे आ गया, यहाँ पे कमेंट लिखने के लिए आ गया ना, तो यहाँ पर आप कोई भी कमेंट लिख सकते हैं। ये समझ में आ गया होगा शिफ्ट एफ टू। प्रैक्टिकल भी आपको समझते चलना है। अगला क्वेश्चन है, S T D E V dot P function एक डैश है तो सांख्यिकीय फंक्शन है, स्टैटिकल फंक्शन है, ठीक है। कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिनको हमें याद करना पड़ता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, एम एस वर्ड में टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए उपयोग की जाने वाली शॉर्टकट क्या है। देखिए एम एस वर्ड में टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए, तो कॉपी करने के लिए सबको पता है कंट्रोल सी से क्या होता है, कॉपी होता है। तो कॉपी करने के लिए कौन सा शॉर्टकट है, कंट्रोल सी। अगर वही यहाँ पेस्ट करने के लिए पूछता तो कंट्रोल भी होता, लेकिन कॉपी करने के लिए पूछा है तो कंट्रोल सी से क्या होता है, कॉपी। ये सबको मालूम होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, एम एस वर्ड 2016 में मेल मर्ज में मेलिंग्स के लिए प्राप्तकर्ता की मौजूदा सूची डैश में मौजूद होती है। देखिए क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड 2016 में मेल मर्ज में मेलिंग्स के लिए प्राप्तकर्ता की मौजूदा सूची, यानी कहने का मतलब पहले से कोई मौजूद है सूची, उसमें डैश मौजूद होती है। तो मेलिंग्स में सेलेक्ट रिसिपिएंट और यूज एग्जिस्टिंग लिस्ट। जैसे कि मैं आपको एम एस वर्ड ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम M S Word win Word type करते हैं, एंटर करते हैं और यहाँ मेलिंग्स मेनू में हम देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ दिया गया है सेलेक्ट रिसिपिएंट और यूज एग्जिस्टिंग लिस्ट। देखिए यहाँ पर सेलेक्ट रिसिपिएंट है, मेलिंग्स पे क्लिक किए और यहाँ सेलेक्ट रिसिपिएंट और यहाँ यूज एग्जिस्टिंग लिस्ट पे क्लिक करेंगे तो पहले से जो आप लिस्ट बनाए हैं उसको सेलेक्ट करके ओपन कर सकते हैं। इसका यही मतलब हुआ, देखिए यहाँ पे यही मतलब हुआ कि प्राप्तकर्ता की मौजूदा सूची, तो यूज एग्जिस्टिंग लिस्ट और सेलेक्ट रिसिपिएंट होगा, ठीक है ना। ये सब गलत ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एम एस पावर पॉइंट 2016 में record slide show dash menu के तहत उपलब्ध है, तो स्लाइड शो मेनू में है। जो रिकॉर्ड स्लाइड शो है वो किस मेनू में है, तो स्लाइड शो में है। इंसर्ट गलत है, ट्रांजिशन गलत है, एनिमेशन गलत है, स्लाइड शो सही है। मैं आपको दिखा देता हूँ रिकॉर्ड स्लाइड शो। हम यहाँ पे पावर पीएनटी लिखते हैं, विंडो आर पावर पीएनटी और एंटर करते हैं तो आपके सामने पावर पॉइंट खुल जाएगा और यहाँ स्लाइड शो मेनू है ना, इस पर क्लिक करते हैं और बहुत ध्यान से देखेंगे यहाँ लिखा हुआ है रिकॉर्ड स्लाइड शो। कौन से मेनू में है? स्लाइड शो में। स्लाइड शो में रिकॉर्ड स्लाइड शो है। ये समझ में आ गया होगा कि रिकॉर्ड स्लाइड शो किसमें है, स्लाइड शो मेनू में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है एम एस एक्सेल में वर्कशीट का नाम कैसे बदलते हैं? तो एम एस एक्सेल में वर्कशीट का नाम बदलने के लिए आपको उस वर्कशीट शीट टैब में रीनेम किया जाता है। Right click on sheet tab और रीनेम कर देंगे तो वर्कशीट का नाम बदल जाएगा। ये गलत है, होम रीनेम गलत है। ये लेफ्ट क्लिक ऑन शीट और रीनेम नहीं, लेफ्ट क्लिक करके रीनेम नहीं कर सकते हैं, डबल क्लिक करके कर सकते हैं। ये होम डिजाइन रीनेम गलत है, यही सही है right click on sheet tab और रीनेम। देखिए मैं आपको प्रैक्टिकल भी दिखा देता हूं। यहां पर हम एक्सेल ओपन कर लेते हैं और एक्सेल ओपन करने के बाद right click on sheet tab, ये शीट टैब है ना, तो इस पर अगर हम राइट क्लिक करते हैं तो यहाँ रीनेम का ऑप्शन आ गया। रीनेम पे क्लिक करके यहाँ पर हम शीट का नाम बदल सकते हैं। आप देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पर शीट का नाम हम बदल दिए। तो राइट क्लिक करके रीनेम, ये ध्यान में रखिएगा। शीट पे क्या करेंगे, right click on sheet tab और रीनेम, इससे नाम हम बदल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है एक्सेल 2016 में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो एक वर्कबुक एक वर्कशीट के समान नहीं है, यही कथन क्या है, सही है। एक वर्कबुक एक वर्कशीट के समान थोड़े ना है। वर्कबुक किसको कहा जाता है? बहुत सारा शीट को वर्कबुक कहा जाता है। तो एक वर्कबुक एक शीट के समान नहीं है, यही सही है, कथन सही है कह रहा है ना, तो यही सही है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्लाइड शॉर्टर व्यू इनमें से क्या प्रदर्शित करता है? तो स्लाइड शॉर्टर से हम स्लाइड को शॉर्ट कर सकते हैं क्षैतिज क्रम में आपके प्रेजेंटेशन की सभी स्लाइड और थंबनेल को यही प्रदर्शित करता है ना, क्षैतिज क्रम में कर देता है उसको, मतलब एक रो में उसको कर देता है। स्लाइड शॉर्टर देखिए मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए विंडो are करेंगे और यहां पर पावर पीएनटी हम लिखते हैं, एंटर करते हैं।
देखिए जैसे कि आप देख सकते हैं हम तीन स्लाइड यहाँ इंसर्ट किए हैं और यहाँ व्यू मेनू में स्लाइड सॉर्टर पे क्लिक किया। अब देखिए क्या हुआ, एक क्षैतिज में आ गया, एक रो में आ गया, तीनों स्लाइड एक रो में आ गया। स्लाइड सॉर्टर से यही ना हुआ जी, जो स्लाइड है वो तीनों क्या, आप जितना भी स्लाइड यहाँ पे लेंगे वो सब इस तरीके से क्षैतिज जो है सजा देगा, उसको प्रदर्शित करेगा। नॉर्मल कर देंगे तो जैसे था वैसे हो जाएगा। ये समझ में आ गया होगा आपको कि क्षैतिज क्रम में आपके प्रेजेंटेशन के सभी स्लाइड या थंबनेल को कर देगा। समझ गए। अगला क्वेश्चन है, टेक्स्ट को पेस्ट करने के लिए उपयोग की जाने वाली शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो पेस्ट करने के लिए कंट्रोल भी, कंट्रोल भी से क्या होता है, पेस्ट होता है, ये सबको पता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दस नंबर क्वेश्चन है, एमएस एक्सेल में होम मेनू के तहत एडिटिंग ग्रुप में क्लियर ड्रॉप डाउन सूची के तहत निम्नलिखित में से कौन सा वैध विकल्प नहीं है। देखिए बहुत ही ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन कैसे घुमा दिया है कि होम मेनू के तहत एडिटिंग ग्रुप में क्लियर जो ड्रॉप डाउन है ना, क्लियर, एक क्लियर का ऑप्शन होता है, उस सूची में कौन सा विकल्प सही नहीं है। तो क्लियर डाटा ये सही नहीं है। क्लियर कंटेंट होता है, क्लियर फॉर्मेट्स होता है, क्लियर कमेंट्स होता है, लेकिन क्लियर डाटा नहीं होता है, क्लियर ऑल होता है। मैं आपको एक्सेल खोल के दिखा देता हूं। यहां पर हम एक्सेल टाइप करते हैं, एंटर करते हैं, और क्लियर में कौन सा, देखिए यहाँ पे, यहाँ पर ये क्लियर है, ठीक है ना, ये क्लियर का आइकन है, इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए क्या ऑप्शन है, clear all, clear formats, content, comment, hyperlink. Clear यहाँ पे डाटा ऑप्शन नहीं है, क्लियर डाटा ऑप्शन नहीं है, तो यही ना पूछ रहा है, वैध विकल्प नहीं है, तो क्लियर डाटा नहीं है। ये समझ में आ गया होगा दस नंबर क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा उपयोगकर्ताओं को चित्र और एनिमेशन जैसे चित्रमय तथ्यों यानी ग्राफिकल एलिमेंट्स के माध्यम से किसी उपकरण के साथ इंटरेक्ट करने की अनुमति देता है। देखिए ग्राफिकल एलिमेंट्स कह रहा है ना, और किसी उपकरण के साथ इंटरेक्ट करने की अनुमति देता है, तो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस जो हमारा एमएस विंडोज होता है वो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पर आधारित होता है, यानी प्रत्येक कमांड ग्राफिक्स के रूप में रहता है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस उसी को कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर एक नंबर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, एमएस एक्सेल में सेल बॉर्डर लगाने का विकल्प कहाँ मिलता है। देखिए बहुत ही ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन है कि एमएस एक्सेल में सेल बॉर्डर लगाने का विकल्प, यानी सेल में हम बॉर्डर लगाते हैं तो कैसे लगाते हैं, तो होम मेनू में, सबसे पहले होम मेनू में लगाते हैं ना, तो ये रिव्यू इंसर्ट ये दोनों गलत हो जाएगा। अब होम मेनू दोनों में है तो डिजाइन ग्रुप तो होता ही नहीं है, ठीक है ना। होम मेनू में, यहाँ होम मेनू में फॉन्ट का ग्रुप होता है और वहां पे हम बॉर्डर्स लगा सकते हैं। मैं आपको एक्सेल ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम एक्सेल खोल लेते हैं, फॉन्ट का ग्रुप है ना, डिजाइन का नहीं फॉन्ट का। देखिए यहाँ पर जैसे यहाँ पे बॉर्डर लगाना है मान लीजिए इतना में, तो यहाँ फॉन्ट का ग्रुप है और यहीं पे बॉर्डर ऑप्शन है। देखिए बॉर्डर है ना, यहाँ ऑल बॉर्डर करेंगे, देखिए यहाँ बॉर्डर लग गया। ये समझ में आ गया होगा कि फॉन्ट के ग्रुप में है, बॉर्डर किस में है, फॉन्ट के ग्रुप में है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कंपाइलर डैश रूपांतरित करता है, तो कंपाइलर्स का काम क्या है, हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में बदलना, यानी हाई लेवल जो लैंग्वेज में लिखे गए जो प्रोग्राम होते हैं उसको मशीन कोड में बदल देता है कौन, कंपाइलर। कंपाइलर क्या है, तो कंपाइलर ट्रांसलेटर का नाम है। ये हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को मशीन कोड में बदल देता है, यानी रूपांतरित कर देता है, कन्वर्ट कर देता है। कौन, कंपाइलर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है यहाँ पे, वह व्यू जिसमें वर्ड डॉक्यूमेंट कंप्यूटर की स्क्रीन पर उस प्रकार दिखाई देता है जिस प्रकार पेज चौड़ाई, टेक्स्ट स्थिति और फॉर्मेट में डॉक्यूमेंट ब्राउजर में दिखाई देगा, वह क्या कहलाता है, वेब लेआउट। देखिए यहाँ पे दिया गया है आउटलाइन गलत है, प्रिंट लेआउट गलत है, ड्राफ्ट व्यू गलत है, वेब लेआउट यानी वेबसाइट के लेआउट, यहाँ पे देखिए लिखा गया है ब्राउजर में दिखाई देता है उस तरीके का, तो वेब लेआउट व्यू है। वो क्या है, वेब लेआउट। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम, अ, विन वर्ड ओपन कर लेते हैं, यानी एम एस वर्ड ओपन कर लेते हैं, और यहाँ पे देखिए जो हमारा नॉर्मल एम एस वर्ड का जो पेज होता है वो कुछ इस तरीके से खुलता है, और यहाँ पे व्यू पे क्लिक करके अगर हम वेब लेआउट देखिए वेबसाइट का लेआउट यहाँ पे पहले ही यहाँ पे, अ, देखिए, अ, इस तरीके से दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे देखिए ये पूरा पेज में दिख रहा है। वेब लेआउट करते ही क्या हुआ, वो जो है एम एस वर्ड का पेज पूरे पेज में दिखने लगा, कहीं भी देखिए यहाँ मार्जिन कहीं भी नहीं दिख रहा है, और प्रिंट लेआउट करेंगे तो मार्जिन वगैरह सारा चीज दिख रहा है। ये समझ में आ गया होगा वेब लेआउट, समझ में आया ना वेब लेआउट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, अगला क्वेश्चन बहुत ही, अ, ध्यान से आप समझेंगे। क्वेश्चन है कि आप उन्नीस, अ, डैश बारह डैश दो हज़ार उन्नीस को एम एस एक्सेल वर्कशीट में फंक्शन इक्वल टू टुडे डालें, जब आप अगले दिन वर्कशीट खोलेंगे तो आउटपुट क्या होगा। देखिए बहुत ही ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन कैसे यहाँ पे टफ पूछा गया थोड़ा सा। यहाँ पे आप जो है कह रहा है कि एम एस एक्सेल में उन्नीस बारह दो हज़ार उन्नीस आप टाइप किए हैं, ठीक है ना, और फंक्शन आप लगाए हैं यहाँ पे, आ, एम एस एक्सेल फंक्शन में ये डाले हैं, ठीक है, इक्वल टू टू डे, और टुडे के बाद ब्रैकेट स्टार्ट ब्रैकेट बंद कर दिए और एंटर करेंगे। टुडे का मतलब आज होता है, तो आज जो भी डेट एंड टाइम होगा वो उसमें आ जाएगा, ठीक है ना। जब आप अगले दिन वर्कशीट खोलेंगे तो आउटपुट क्या होगा, देखिए, तो जब आप उस दिन मान लीजिए उन्नीस बारह दो हज़ार उन्नीस को एम एस एक्सेल में ये फंक्शन लगाएंगे टुडे वाला, तो यही, यही बताएगा, सेम यही चीज आएगा, उन्नीस बारह दो हज़ार उन्नीस ही आएगा। टुडे का मतलब आज होता है, आज जो तारीख डेट होगा वही ना आएगा टुडे से। लेकिन अगले दिन खोलेंगे तो क्या आएगा, तो बीस आएगा, उन्नीस के बाद अगले दिन बीस बारह दो हज़ार उन्नीस आएगा।
अब कई लोगों को डाउट होगा कि नहीं हमें कैसे पता चलेगा 19 है तो 20 आ जाएगा, ये कैसे होगा, अगले दिन वर्कशीट खोलेंगे तब ना पता चलेगा। तो मैं आपको अभी इसका प्रैक्टिकल दिखा देता हूं। देखिए हम क्या करते हैं, विंडो आर करते हैं और यहाँ एक्सेल खोल लेते हैं, ठीक है ना। टुडे फंक्शन आज का डेट, डेट बताता है, तो हम यहाँ क्या करते हैं, इक्वल टू टुडे लिख देते हैं, ठीक है। यहाँ पर इक्वल टू टुडे लिख करके ब्रैकेट स्टार्ट और ब्रैकेट बंद करके एंटर करते हैं। तो आज जैसे कि 26/5/2024 है तो आ गया ये। अब क्या होगा, अब मान लीजिए हम इस फाइल को सेव कर लेते हैं, बहुत ध्यान से समझिएगा, इसको हम सेव कर लेते हैं और यहाँ पर हम डेस्कटॉप पे सेव कर लेते हैं। इसका नाम हम दे देते हैं ए बी सी, कुछ भी लिख सकते हैं, ए बी सी डी लिख देते हैं और सेव कर देते हैं, ठीक है। ये मान लीजिए हम सेव कर दिए। अब कहा जा रहा है कि अगले दिन हमें उसको ओपन करना है तो क्या आएगा, तो सबसे अच्छा हम डेट एंड टाइम ही चेंज कर लेते हैं। कंप्यूटर का हम जो है यहाँ पे कंट्रोल पैनल खोल लेते हैं और कंप्यूटर का जो डेट है उसको हम चेंज करेंगे तो भी पता चल जाएगा। डेट एंड टाइम हम यहाँ पे चेंज कर लेते हैं। एक मिनट, यहाँ पर डेट एंड टाइम यहाँ पे है, डेट एंड टाइम पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर क्या करते हैं, चेंज डेट एंड टाइम करते हैं। और यहाँ पे मान लीजिए हम कोई भी डेट लेते हैं, मान लीजिए 27 यही ले लेते हैं, ठीक है ना, ओके कर देते हैं और यहाँ पर ओके कर देते हैं। अब 27 हम यहाँ पर डेट को सेलेक्ट कर लिए, अब इसको क्लोज कर देते हैं। अब हम क्या करते हैं, उस फाइल को खोलते हैं जो हम अभी सेव किए थे, तो क्या आ रहा है देखते हैं। तो हम जो है देख सकते हैं डेस्कटॉप पे आ चुके हैं और ये हमारा फाइल है एम एस एक्सेल का। इसको हम राइट क्लिक करके ओपन करते हैं या फिर डबल क्लिक करके भी ओपन कर सकते हैं। जब आप ओपन करेंगे, देख सकते हैं यहाँ पे जब ओपन हमने किया तो यहाँ पर आप बहुत ध्यान से देखेंगे, देखिए यहाँ पे 27 आ गया, यानी अगला दिन यहाँ आ गया। जो आपके कंप्यूटर सिस्टम में टाइम डेट होगा वही यहाँ पे शो होगा। ये समझ में आ गया होगा आपको। देखिए 26 उस समय टुडे किए तो 26 आया, और जैसे ही अगले दिन हम चेंज कर दिए तो यहाँ पे ऑटोमेटिक अपडेट हो गया। तो ये समझ में आ गया होगा आपको कि ये जो फंक्शन है वो क्या करता है टुडे, और अगले दिन ओपन करेंगे तो अगला दिन का डेट आएगा। ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, डैश में मेल मर्ज के लिए इनवेलप एक डिफॉल्ट दस्तावेज प्रकार नहीं है। तो देखिए डैश में एमएस वर्ड में मेल मर्ज के लिए इनवेलप एक डिफॉल्ट दस्तावेज का प्रकार नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आप विंडोज एक्सपी में एक नया फोल्डर कैसे बनाते हैं? देखिए विंडोज एक्सपी में या विंडोज 7 में, 8 में, 10 में, किसी में भी एक नया फोल्डर बनाना हो तो सिंपल सा तरीका है कि खाली जगह पर हम लोग राइट क्लिक करते हैं, न्यू पे क्लिक करते हैं, फोल्डर पे क्लिक करते हैं। देखिए लिखा हुआ है right click on empty area, यानी राइट क्लिक करेंगे खाली जगह पर, उसके बाद न्यू, उसके बाद फोल्डर पे क्लिक करेंगे, फोल्डर बन जाएगा। ये देखिए डबल क्लिक एम्प्टी गलत है, राइट क्लिक एम्प्टी ठीक है, लेकिन क्रिएट नहीं, न्यू, न्यू होगा ना, क्रिएट का ऑप्शन नहीं है, न्यू होगा।
और लेफ्ट क्लिक ऑन एम्प्टी ये भी गलत है। राइट क्लिक करके न्यू और न्यू के बाद फोल्डर मैं आपको दिखा भी देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे ये एरिया खाली है, देख सकते हैं ना, ये एरिया खाली है। यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और न्यू, और न्यू के बाद किस पे क्लिक करेंगे, फोल्डर। तो यहाँ पे न्यू फोल्डर बन जाएगा। तो ये होता है फोल्डर बनाने का शॉर्टकट। और यहाँ पे शॉर्टकट क्या, ये मतलब राइट क्लिक माउस से बनाए हैं ना, राइट क्लिक और एम्प्टी, एम्प्टी एरिया, न्यू और फोल्डर, ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक्टिव एक्स डैश द्वारा शुरू की गई एक तकनीक है, तो माइक्रोसॉफ्ट द्वारा शुरू की गई है। एक्टिव एक्स किसके द्वारा शुरू की गई है? माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, कंप्यूटर के भौतिक उपकरणों को क्या कहा जाता है? तो हार्डवेयर। कंप्यूटर के भौतिक उपकरण को क्या कहा जाता है? जिसे हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, वो सब क्या है? हार्डवेयर है। कंप्यूटर है, ये सीपीयू है, माउस है, कीबोर्ड है, ये सब क्या है? हार्डवेयर है। कंप्यूटर के जितना भी भौतिक उपकरण है जिसे हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, वो सब हमारा क्या है? हार्डवेयर है। ये तो आप पहले से भी जानते होंगे, ठीक है। और यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सॉफ्टवेयर पैकेज प्रोग्राम का वह समूह जो डैश का समाधान करता है, तो विशिष्ट समस्या का या कार्य, ठीक है ना। सॉफ्टवेयर पैकेज प्रोग्राम वह समूह है जो किसका समाधान करता है, तो ऐसे स्पेसिफिक प्रॉब्लम और जॉब, यानी कार्य, जॉब का मतलब कार्य होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मतलब सॉफ्टवेयर क्या करता है, तो कोई कार्य न करता है जी, विशिष्ट समस्या हो या फिर कोई कार्य हो तो सॉफ्टवेयर पैकेज ही करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। लेआउट रिबन में डैश टैब के अंदर मौजूद होता है, तो होम टैब के अंदर, होम टैब के अंदर रिबन में लेआउट जो है मौजूद रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चयनित अक्षर को सब स्क्रिप्ट बनाने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? चयनित अक्षर को सब स्क्रिप्ट समझते हैं जो नीचे होता है, जैसे हमको लिखना है एच टू ओ, तो एच टू जो होता है, टू जो होता है वो नीचे होता है, ठीक है ना, तो वो सब स्क्रिप्ट उसको कहा जाता है। और एक सुपर स्क्रिप्ट होता है, मैं आपको दिखा देता हूं, देखिए उसका शॉर्टकट होता है control equal to, subscript का शॉर्टकट कंट्रोल इक्वल टू। मैं आपको प्रैक्टिकली दिखा देता हूं। यहां पर हम क्या करते हैं, विन वर्ड ओपन करते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर जैसे हम एम एस वर्ड ओपन कर लिए और ओपन करने के बाद आप बहुत ही ध्यान से समझेंगे कि सब स्क्रिप्ट क्या होता है। जैसे कि हम यहाँ पे थोड़ा सा फॉन्ट साइज बढ़ा लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे एच और टू और यहाँ हम ओ लिख देते हैं, ठीक है ना। तो ये टू नीचे रहता है ना, तो इसको सेलेक्ट करके कंट्रोल के साथ इक्वल टू, कीबोर्ड से कंट्रोल इक्वल टू प्रेस करेंगे, देखिए सब स्क्रिप्ट हो गया। इसी को कहा जाता है सब स्क्रिप्ट। देखिए यहाँ पे कंट्रोल इक्वल टू दिया है, तो ये जो नीचे होता है दो, ये सब स्क्रिप्ट होता है। और वही यहाँ पर जैसे हमको लिखना हो ए स्क्वायर अब प्लस बी स्क्वायर, तो स्क्वायर लिखना है तो इस दो को ऊपर करना है तो सुपर स्क्रिप्ट किया जाता है। सुपर स्क्रिप्ट यहां से देखिए, या, या फिर कंट्रोल शिफ्ट प्लस, कंट्रोल शिफ्ट और प्लस दबा देंगे, देखिए ऊपर हो गया। सुपर करेंगे तो ये कहाँ हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा। समझ में आ गया होगा। इसको सेलेक्ट करके सुपर स्क्रिप्ट करेंगे तो ये ऊपर की तरफ हो जाएगा, और सब करेंगे तो नीचे होगा। सब स्क्रिप्ट का shortcut control equal to. Outline view क्या है एमएस वर्ड में? आउटलाइन व्यू, तो आउटलाइन व्यू क्या है? तो कंटेंट को बुलेट्स पॉइंट के रूप में दिखाया जाता है। आउटलाइन में क्या होता है? कंटेंट होता है ना। कंटेंट किसको कहा जाता है? जो एमएस वर्ड में आप लिखते हैं उसको क्या कहते हैं? कंटेंट कहते हैं, और वही बुलेट्स पॉइंट के रूप में दिखाया जाता है, यानी अलग-अलग पॉइंट के रूप में दिखाया जाता है। मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ, एमएस वर्ड ओपन कर लेते हैं, और जैसे मान लीजिए, अ, यहाँ पर हम कुछ टाइप कर देते हैं, और टाइप करने के बाद कुछ कंटेंट टाइप कर देते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं, ये टाइप करने के बाद व्यू में जाएंगे और व्यू में यहाँ पर आउटलाइन पे क्लिक करेंगे। देखिए ये बुलेट्स में आ गया, ये किस में आ गया? बुलेट्स लग गया। ये डॉट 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 जो लग रहा है ये बुलेट्स में दिखाने के लिए आउटलाइन का यूज किया जाता है, आउटलाइन व्यू का। ये समझ में आ गया होगा कि कंटेंट को बुलेट पॉइंट के रूप में दिखाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किसने किया था? तो टिम बर्नर्स ली ने किया था। World wide web, W W W का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब। ये पूछा भी गया है क्वेश्चन कि डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म क्या होता है, तो वर्ल्ड वाइड वेब, और इसके आविष्कारक कौन है? टिम बर्नर्स ली, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, मेल मर्जर्स विकल्प एमएस वर्ड दस्तावेज के डैश टैब में मौजूद होता है, तो मेलिंग्स में होता है। मेल मर्ज एमएस वर्ड में कहाँ होता है? तो मेलिंग्स मेनू में होता है। इंसर्ट गलत है, व्यू गलत है, होम गलत है। मेल मर्ज जो ऑप्शन है वो मेलिंग्स में होता है। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर एमएस वर्ड हम ओपन कर लेते हैं और उसमें मेलिंग्स में मेल मर्ज है। किसमें है? मेलिंग्स में है। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर एमएस वर्ड ओपन हो रहा है और ओपन होने के बाद यहाँ पर जो है आपको मेलिंग्स पे क्लिक करना है और यहीं पे क्या है, मेल मर्ज है। देखिए यहाँ पे फिनिश मेल मर्ज है, यानी मेल मर्ज जितना भी ऑप्शन है ना वो सब मेलिंग्स में ही है। अगला क्वेश्चन है, वान न्यूमैन कंप्यूटर सिस्टम में इनमें से किसका उपयोग होता है? तो संग्रहित प्रोग्राम सिद्धांत, स्टोर प्रोग्राम प्रिंसिपल। ये जो सिद्धांत है ना वो वान न्यूमैन ही बनाए थे। वान न्यूमैन जो है ना, एक वैज्ञानिक का भी नाम था, ठीक है ना। वान न्यूमैन जो है इन्होंने क्या किया था, स्टोर प्रोग्राम प्रिंसिपल बनाया था, संग्रहित प्रोग्राम सिद्धांत, यानी प्रोग्राम को स्टोर करने का सिद्धांत इसी ने बनाया था, वान न्यूमैन, और यही इसका राइट आंसर होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, एमएस पावर पॉइंट 2016 में निम्नलिखित में से कौन पेस्ट ड्रॉप डाउन सूची के तहत एक वैध विकल्प नहीं है? एमएस पावर पॉइंट में कह रहा है, तो यूज न्यू फॉर्मेटिंग, ये जो है विकल्प वैध नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से, यहाँ देखिए अगला है, निम्नलिखित में से किसमें कंप्यूटरों के बीच नेटवर्किंग की सुविधा मौजूद नहीं है? देखिए, कंप्यूटर के बीच नेटवर्किंग की सुविधा मौजूद नहीं है तो विंडोज 3.1 इसमें जो है नेटवर्किंग की सुविधा नहीं है, क्योंकि ये विंडोज का पुराना वर्जन है। देखिए विंडोज 8 ये वर्जन है अभी, विंडोज एक्सपी ये भी जो है इधर का वर्जन है, मतलब लेटेस्ट वर्जन ही है, विंडोज 10 भी है, लेकिन विंडोज 3.1 जो है ना ये पुराना वर्जन है और इसमें नेटवर्किंग की सुविधा मौजूद नहीं है। ये समझ में आ गया होगा विंडोज 3.1, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सूचना अस्थायी रूप से स्टोर कर सकता है? देखिए बहुत ही ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर जो है ये एक नंबर आंसर जो है गलत है, क्योंकि यहाँ पे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सूचना अस्थायी रूप से, यानी अस्थायी का मतलब क्या हुआ, परमानेंट रूप से स्टोर कर सकता है। तो परमानेंट कौन करता है? रोम, रीड ओनली मेमोरी, केवल पढ़ा जा सकता है वैसा मेमोरी जो केवल रीड करता है और परमानेंट डेटा को रखता है, तो वो रोम होता है, R O M, read only memory, ठीक है ना। एस रैम डी रैम ये गलत है आंसर, ये भले ही यहाँ पे सही दे दिया गया है, लेकिन यहाँ पर अस्थायी रूप से सूचना को स्टोर करता है रोम, रीड ओनली मेमोरी। आप ध्यान में रखिएगा, राइट आंसर यही होगा, तीन नंबर। देखिए ये जो रैम होता है ना, ये टेम्परोरी डेटा को स्टोर करके रखता है, यानी कुछ समय के लिए। जैसे आप जो भी प्रोग्राम ओपन करते हैं कंप्यूटर में, वो सारा डाटा रैम में ही रहता है, जैसे ही पावर ऑफ होगा वो डेटा लॉस्ट हो जाएगा, लेकिन जो परमानेंट डेटा रहता है वो रोम में रहता है। कंप्यूटर ऑफ होने के बाद भी रोम का डाटा लॉस्ट नहीं होता है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एम एस वर्ड में इंडेंट के पैराग्राफ को बढ़ाने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो एम एस वर्ड में इंडेंट को, पैराग्राफ को बढ़ाने के लिए कौन सा शॉर्टकट? तो कंट्रोल एम। ये याद रखिएगा, आप कंट्रोल एम से इंडेंट के पैराग्राफ को बढ़ा सकते हैं। अब आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कि इंडेंट क्या है, तो मैं आपको एम एस वर्ड खोल के दिखा देता हूं। इंडेंट किसे कहा जाता है और कैसे उसको बढ़ाते हैं, उसमें कैसे उसको बढ़ाते हैं। तो कंट्रोल एम किससे बढ़ाते हैं? जैसे देखिए ये इंडेंट है, ये ऊपर जो आपको दिख रहा है, देखिए लिखा हुआ है लेफ्ट इंडेंट लिखा हुआ है ना, तो इसी को बढ़ाना है, इसको यहाँ वहां करना है, इसको बढ़ाना है आगे की तरफ। देखिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल एम प्रेस करते हैं, देखिए बढ़ गया कंट्रोल एम, देखिए ये इंडेंट बढ़ रहा है। इंडेंट क्या हो रहा है, आगे की तरफ बढ़ रहा है ना, कंट्रोल एम, ये ध्यान में रखिएगा, कंट्रोल एम से इंडेंट क्या होता है, बढ़ता है आगे की तरफ। तो समझ में आ गया इंडेंट क्या है और कैसे पैराग्राफ को बढ़ा रहा है कंट्रोल एम से, ठीक है फ्रेंड्स। तीस क्वेश्चन हमने इस वीडियो में डिस्कस कर लिया, और क्वेश्चन करेंगे तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो नेक्स्ट वीडियो में हम और तीस क्वेश्चन को अच्छे से डिस्कस करेंगे। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, अपने फ्रेंड्स के पास भी शेयर कीजिए। अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलता रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।